Hello students and welcome to my channel Anita Shiksha. और आप सब लोगों का दिन बहुत अच्छा गुजरे आज और आप लोग बहुत बढ़िया से अपनी पढ़ाई कर सकें। इसी शुभकामना के साथ मैं अपना ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। ये वीडियो आपका है क्लास 9th का, CBSE and RBSE दोनों के सिलेबस में आता है। Chapter 1st The Lost Child और बुक का नाम है Moments. तो चलिए पढ़ते हैं इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स। चैप्टर अगर आपको लाइन टू लाइन explanation पढ़ना है तो आप प्लेलिस्ट में जाके पूरा चैप्टर का हिंदी में ट्रांसलेशन पढ़ सकते हैं। और बहुत ही अच्छी कहानी है ये एक बच्चे की, जो बच्चा खो जाता है और उसको किस किस खोया हुआ बच्चा इस पार्ट का The Lost Child का हिंदी में मतलब है, और किस तरह से एक बालक अपने माता-पिता के साथ मेले में जाता है और वह बहुत ही हर्षित व उत्तेजित होता है जब वहाँ जाता है। और वहाँ पे वो बहुत सारी चीज़ें, मिठाई, खिलौने और, और तरह के भी खूबसूरत चीज़ें, रंग बिरंगी चीज़ें देखता है, लेकिन उसके माता-पिता उसके लिए वो चीज़ें नहीं खरीदते। लेकिन आखिर में वो अपने माता-पिता से अलग हो जाता है और उनका, उसका हाथ उनसे छूट जाता है। और फिर उसके बाद में वो किस तरह की समस्याओं का सामना करता है और आखिर में बस वो सिर्फ इतना ही चाहता है कि उसको उसके पेरेंट्स वापस मिल जाएं। तो ये छोटी सी कहानी अगर पूरी आपको पढ़नी है तो आप प्लेलिस्ट से पढ़ लीजिएगा। और चलिए इसके क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, what are the things the child sees on his way to the fair, why does he lag behind? यानी मेले में जाते समय बच्चा जो है उसको कौन-कौन सी चीज़ें दिखाई देती हैं और वह पीछे क्यों रह जाता है। लैग बिहाइंड यानी पीछे रह जाना। On the way, on his way to the to the fair, the child sees toys, balloons of different colours, garlands of gulmohar, a swing and a snake charmer playing flute. Uh, he gets attracted towards all these things, so he lags behind. यानी जब वो बा-, बच्चा जो होता है, अम, जब वो मेले में जाता है तो उसको बहुत खूबसूरत चीज़ें दिखाई देती हैं, जैसे खिलौने देखता है, फूल वाला देखता है, अम, जो माला बनी हुई होती है गुलमोहर की उसको देखता है, और वहाँ पे, म, एक सांप का ना-, नाच दिखाने वाला वो सपेरा होता है जो अपनी बीन पे उसको नचा रहा होता है, उसको भी देखता है। और इसके अलावा भी बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं न, और उस, उनको देख के वो इतना ज़्यादा आकर्षित हो जाता है उनकी तरफ कि वह धीरे-धीरे पीछे छूट जाता है। In the fair he wants many things, what are they?
Why does he move on without waiting for an answer? यानी कि मेले में वह बहुत सारी चीज़ें चाहता है, वह कौन कौन सी चीज़ें हैं, वह उत्तर की प्रतीक्षा किए बिना ही आगे क्यों बढ़ जाता है? तो आंसर है इसका, the child wants many things in the fair. मेले में बच्चे को बहुत चीज़ें जो है वो आकर्षित करती हैं, वो ख़रीदना चाहता है। He wants to have toys, different sweets, वो खिलौने लेना चाहता है, अलग अलग तरह की मिठाई लेना चाहता है, माला गार्लैंड लेना चाहता है, माला लेना चाहता है, balloons of different colours, and has a keen desire to enjoy the round round about. तो वो चाहता है कि मैं बहुत सारी राउंड अबाउट है ये, तो वो मतलब एक चक्करदार झूला होता है राउंड अबाउट, तो वो बहुत सारी चीज़ें चाहता है, जैसे माला, गुब्बारे रंग बिरंगे और गोल वाले झूले के ऊपर झूलना। He moves without waiting for an answer because whenever he stops to see things his parents give him a casual call, come child come. और उसके जो माता पिता हैं वो जब भी कहीं पे रुकता है कोई चीज़ देखने के लिए तो उसको बुला लेते हैं कि चलो अपन आगे चलते हैं। वो उसकी बात की तरफ ध्यान नहीं देते, उसे कुछ दिलाते भी नहीं है वहाँ पर। When does he realise that he has lost his way? How have his anxiety and insecurity been described? वह कब आ, उसको ऐसा एहसास होता है, महसूस होता है कि वो रास्ता खो चुका है और उसकी जो चिंता और असुरक्षा जो है उसके बारे में वर्णन कीजिए आप, कि उसको कैसा महसूस होता है जब वो अपने माँ बाप से अलग हो जाता है। The child sees a roundabout in fair and gets attracted to it. He wants to have a ride on it. He asks his parents for permission to enjoy it. Having no response for the on the part of his parents, he realizes that he has lost his way. He starts crying bitterly at once and runs here and there in search of them. यानी जो बच्चा है वो रास्ते में जो चक्करदार झूला होता है उसको देखता है और उसकी तरफ आकर्षित हो जाता है, तो वो उसके ऊपर झूला झूलना चाहता है और अपने पेरेंट्स से पूछता है, अपने माता पिता से वो अनुमति चाहता है कि मुझे इस पर मस्ती करने के लिए बैठा दो, लेकिन वो लोग उसकी बात की तरफ कोई ध्यान नहीं देते और इतनी और इसी बीच में वो उसको महसूस होता है कि वो अपने माँ बाप से अलग हो गया है, उसका हाथ उनसे छूट गया है और फिर वो बुरी तरह से रोने लग जाता है और इधर उधर भागने लग जाता है उनकी तलाश में। Why does the lost child lose interest in the things that he had wanted earlier? कि जो बच्चा है, खोया हुआ जो बालक होता है, वो उन सब वस्तुओं में रुचि क्यों खो देता है जो उसने पहले, जिनकी वो अपने पेरेंट्स से डिमांड, मतलब माता पिता से जिनकी डिमांड कर रहा होता है। The lost child loses interest in the things he had wanted earlier because he got lost in the fair. बच्चा जो है वो अपने माता पिता से अलग हो चुका होता है, इसलिए वो उन चीज़ों में रुचि खो देता है। And he is panic stricken and being lost, और वो बहुत बुरी तरह से घबरा जाता है और उसको एहसास हो जाता है कि मैं अपने माँ बाप से अलग हो गया हूँ और मैं कहीं खो गया हूँ। Now now he only wants his parents, he is afraid and feels unsafe. अब उसको खाली अपने माता पिता ही चाहिए थे, क्योंकि अब जो बच्चा था उसके माता पिता उसके साथ नहीं थे और वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है और अपने आप को बहुत ज़्यादा असुरक्षित महसूस करता है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, what do you think happens in this in the end? Does the child find his parents? आप क्या सोचते हैं कि अंत में आखिर क्या घटित हुआ? क्या बच्चे को उसके पेरेंट्स माता पिता मिले? Yes, I feel that the child finds his parents at last. मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, उसके माता पिता उसको मिल गए होंगे। The kind hearted person must have tried his best to find his parents, क्योंकि वो जो दयालु व्यक्ति था जिस जो उस बच्चे को मिला था, जो उसकी मदद करना चाह रहा था, उसने ज़रूर उनके माता पिता को ढूंढ लिया होगा। On the other hand, the parents of the child must have left no stone unturned to find their child. और दूसरी तरफ देखें तो जो उस बच्चे के माता पिता हैं उन्होंने भी पूरा कोई कसर नहीं छोड़ी होगी उस बच्चे को ढूँढने में। How to ensure not to get lost, कि ना खोएँ, ये कैसे सुनिश्चित किया जा सकता है कि हम कैसे सुरक्षित रहें, इस बात को हम आ, कैसे पक्का करें कि अगर हम कहीं जाते हैं तो वहाँ हम खोएँ नहीं। It is very important, it is very common that children get lost in fair and crowds. ये बहुत ही साधारण सी बात है कि बच्चे जो हैं वो मेलों में या भीड़ भाड़ में कहीं खो जाते हैं, हाथ छूट जाता है उनका पेरेंट्स से। Hardly a day passes when no child gets lost. ऐसा कोई दिन नहीं गुजरता जब कोई बच्चा खोए नहीं, क्योंकि ऐसी भीड़ों में ऐसा हादसे होना बहुत कॉमन सी बात है। It is the duty of both the parents and the children to ensure not to get lost. ये माता पिता की और बच्चे की दोनों की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वो आपस में साथ में रहें और खोएं नहीं। The parent need to be vigilant, sorry, the parent need to be vigilant and more careful at crowded places. माँ पेरेंट्स जो होते हैं, माता पिता जो होते हैं, उनको ऐसी जगहों पे बहुत सतर्क रहना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए। Before entering a crowded place the parents should fix a point where the child should wait in case of getting lost. और ऐसी जगह जाने से पहले पेरेंट्स जो होते हैं, माता पिता जो होते हैं, उनको बच्चे को समझा देना चाहिए कि बाई चांस अगर किसी कारण से अपन अलग अलग हो जाए या तुम्हारा हाथ हम हमारे हाथ से छूट जाए तो इस जगह को निश्चित कर लेते हैं कि तुम किसी से भी पूछ के यहाँ पहुँच जाना और हमें हम भी पहुँच जाएंगे तो अपन मिल जाएँ वापस। They should make the child memorize home address and telephone number. उन्हें बच्चे को उसका घर का एड्रेस पता और फ़ोन नंबर भी याद करवा देना चाहिए ताकि कोई अगर उसको मिले तो वो उसकी मदद से उन तक पहुँच सके। They should put on put और pin up a note on the pocket of the child with full details. दूसरा, वो बच्चे की जेब में पूरा पता लिख के और नंबर वगैरह लिख के भी डाल सकते हैं कि अगर बच्चा बता नहीं पाए तो वो उसको दिखा के उससे मदद प्राप्त कर सके किसी से भी। They should attend They should attend to need to the need of the child and never leave him behind in case it he happens to stand at some shop. और अगर बच्चा किसी दुकान के ऊपर खड़ा हो जाता है तो उसको छोड़ के वो आगे ना बढ़े, उसको अपने साथ ही लेके आगे बढ़े। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ, the child should hold the hands of his parents at a crowded place. दूसरी तरफ बच्चे को भी ये ध्यान रखना चाहिए कि उसे अपने पेरेंट्स के जो हाथ हैं वो पकड़ के रखने चाहिए, उनको छोड़ना नहीं चाहिए। He should keep an eye on his parents so as not to lose sight of them. और उसे उनकी तरफ नज़र पूरी रखनी चाहिए ताकि वो लोग उससे दूर ना हो जाएं। In case of any emergency the help of police, help centres and media can be taken. और अगर कभी ऐसी घटना घटित हो भी जाती है तो पुलिस की मदद लेनी चाहिए, जो हेल्प सेंटर्स होते हैं उनकी मदद, मदद करने वाले जो सेंटर्स बने होते हैं जगह जगह, उनकी मदद लेनी चाहिए, या फिर मीडिया का भी सहारा लिया जा सकता है। तो इस तरह से हम बचा सकते हैं, ये खोए, हम ये खोए नहीं, इस बात को निश्चित कर सकते हैं। तो I hope आपको ये क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लाइन टू लाइन समरी लेके आऊँगी, explanation भी लेके आऊँगी आपके नेक्स्ट चैप्टर का। और तब तक आप लोग अपने एग्ज़ाम की बढ़िया तैयारी करते रहिए। और टोटो के कारनामे यानी the adventure of Toto, the second chapter है वो इस जस्ट इस वीडियो के बाद में शूट करके और आप लोगों के लिए रेडी रखूँगी, और उसके बाद में हम करेंगे उसके क्वेश्चन आंसर। तब तक आप लोग पढ़ते रहिए और अपने एग्जाम्स की बढ़िया सी तैयारी कीजिए। बहुत कम टाइम रह गया आपके एग्जाम में, और हर क्वेश्चन के आंसर्स को लिख लिख के याद कीजिए और किया कीजिए, और स्पेलिंग्स भी लर्न करिए बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है इंग्लिश में स्पेलिंग्स लर्न करना, और प्रोनाउंसिएशन पर भी ध्यान दीजिए। So have a nice day, thank you. और जाने से पहले एक बार फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कुछ और स्पेशल भी अगर आपको पढ़ना हो अपने कोर्स से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अपने स्कूल का नाम ज़रूर लिखिएगा साथ में। Have a nice day, thank you and bye bye.